देखे अगर आप भी अपने लिए बेस ड्राइ आरन खरिदना चाहते हैं या खरिदने के लिए सोच रहे हैं और आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि मैं कौन सा आरन लो हूँ तो दोस्तों मैं आपके लिए वैसे पांच बेस ड्राइ आरन का लिस्त तयार करके लाया तो भी मैं आरन आपको रिक्मेंड करूंगा वह आपको आरेनिंग का एक पणिया और खुबसूरत एक्स्पिरियंस देगा हलो दोस्तों मैं हूँ रंजीत और स्वागत है आप सबका इलक्टोनिक्स वाले चैनल में देखिए दोस्तों कोई भी ड्राइ यह लेने से पहले हमें कुछ बातों को जरूर ध्यान में रखना जाए है जैसे कि जो भी आप आरन ले रहे हैं उसका फीचर क्या फीचर में जो आप आरन ले रहें उसके सोल प्लेट में नान स्टी का ज़रूर कोटिंग होना चाहिए ताकि आप आरान करें। तो कपड़ा जल करके आरान के प्लेट से चिपके नहीं। जुद्ध करने में थोड़ा मोटा होने सब्सक्राइब। उसका मार्केट इसका सर्विस सेंटर जरूर अबलेबल होना चाहिए इसलिए फिरत बात दोस्ते और्टे में आता है गरानटी पीरिड मालीजी जो भी आप आयरन ले रहे हैं जिसका 1 साल भी है长 2 साल भी गरांटी है इस लीस्ट में ँगपने सेल यहां घ्रलिक्ट किया और चपहास वे में जोस्तों आता है रेविवर रेटिंग जो आप आयरन खरिद रहे हैं उसका रेटिंग कम से कम ओनलाइन प्लेटफर्म के उपर चार या चार से उपर ही होना चाहिए तभी एक आप उसको बहुत सकते हैं कि बढ़िया प्रोडक्त है और छठे में आता है दोस्तों लूप मालीजी जो भी आप आयरन खरिद रहे हैं उसक चलिए इसके फीचर की बात करते हैं 1108 के साथ दोस्तों यह आ जाता है तो आपके आरन को मिंटों में ही गरम कर देगा और इसके सोल प्लेट पर टेफलन की कोटिंग की गई है तो आपके कपड़े को भी जलने से बचाए गया यह काफी लाइट वेट आरन है दोस्तों यह आट सो ग्राम के आसपास है और इसके इंडिकेटर की बात करें तो इसमें ड्यूवल एलेडी इंडिकेटर दिया हुआ है तो यह आपका रहेगा पावर ऑन अफ के लिए उसका इंडिकेट करेंगा और दूसरा रहेगा जो आप टेंपरेचर सेट करेंगे फेबरी की 60 डीगरी का एक स्वाइबल कोड दिया हुआ है तो आप आयरन को फ्रीली प्रेस करते से कहीं भी मूव कर सकते हैं और काफी एकुरिट टेंपरेचर कंट्रोल दिया है दोस्तों तो फेबरी की इसाब बढ़िया से टेंपरेचर को भी कंट्रोल कर सकते हैं और काफी अच्छ दो बारांटी के साथ आ जाता है तो आप दो साले बेफिक्र होकर के एर उनको यूज करिए अगर कभी बीच में खराब हो जाता है सर्विस इंटर ले जाएक पटक दिए फिरी में आपका रिपेर हो जाएगा और इसके प्राइसिंग बात करें तो फिलाहाल तो छेसो पच पर अपके बात करते हैं तो आपके आरं को फटा फटफट गर्म कर देगा मिन्टो के अंदर ही और इसके साल प्लेट पर अमेरिकन हेरिटेज का नौनिस्टिक कोटिंग किया हुआ है तो आपके कपड़े को जलने से भी बचाएगा और आयरन से ची पकने से भी बचाएगा यह दोस्तों हेवी वेट के साथ आजाता है लगभग 1.7 के जी है तो आप लोग देख लिएगा कि आप हेवी वेट वाला आई यूज़ करना प्रिफर करते हैं यह लाइटवेट वाला आयरन यूज़ करना प्रिफर करते हैं और इसके स्वाइबल कॉट की बात करें तो दोस्तों इसमें 360 डिगरी का स्वाइबल कोड दिया है तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है श्रॉद को फुरिली मूव कर सक और काफी पावर्फुल परफॉर्मेस वाला यह एरन है मतलब रॉफ एंट आफ यूज कर सकते हैं इसका अगर है भी यूज करते हैं यह आपके लिए एक अच्छा च्वाइस हो सकता है और इसके रेटिंग के बात करें तो दोस्तों लगभग 4.2 दिया हुआ प्लेटिंग को पर रेटिंग तो काफी लोगों इसको भी पसंद किया है और दो साल की वारांटरी के साथ आजाता है और प्राइसिंग के बात करें तो लगभग 1100 के आसपास इसका प्राइस है तो चलिए दोस्तों हम अपने लिस्ट के तीसरे नमबर के ड्राई आर्म के बा और अमेरिकन हेरिटेज का गोल्डेन कलर का नौन स्टिक कोटिंग किया हुआ है और काफी लाइट वेट यह आरन है और इसके स्वाइबल कोड के बात करें तो तो थे 60 डिग्री स्वाइबल कोड इसमें दिया हुआ है और एकुरिट टेंप्रेचर कंट्रोल भी दिया और इसका डिजाइन एरो डाइनेमिक डिजाइन है जो एरो प्लें से इंस्पायर होकर के इस तरह का डिजाइन बनाया हुआ है और एक एक्स्ट्रा थर्मल फ्यूज दिया है जो आपके आरन को बचाएगा माली जे कभी आपका आरन ओफर हीट हो जाता है तो फ्यूज अप भग 700 के आसपास इसका प्राइस है दोस्तों मैं जो भी ड्राइन बता रहा हूं उनसाब का लिंग मैंने नीचे डिस्किप्शन बॉक्स में दे दिया है और आप वहां जा करके चेक कर सकते हैं और खरीदना हो तो खरीद भी सकते हैं और माली जे आपको स्टीम आरन का ही 114 दोस्तों यह काफी दिहत्रीन और जबजस्त आरान और इसके लुप ही मत कहीं लूप भी काफी जबजस्त है तो चलिए एक बार इसके फीचर के बारे में जान लेते हैं ख्लेप्स का यह आरन भी दोस्तों 1000 वाट के साथ आ जाता है और इसके सोल प्लेट पर भी अमेर 80-degree का सवाइबल कोड भी दिया हुआ है इसमें तो आप आरन को भी फ्रीली घुमा सकते हैं जहां मन करें वहां और इसमें फेबरी की सबसे टेंपरेचर कंट्रूल करने के लिए थर्मोस्तेट का टेंपरेचर कंट्रूल दिया है और इसका भी डिजाइन है वस्के आरन के तरह ही डिजाइन बनाया हुआ है जो एरो डायनेमिक डिजाइन है और पकड़ने के लिए काफी ग्रीपी हैंडल बनाया हुआ है इसका और रेटिंग के बात करें तो लगभग 850 क्या स्वास प्राइसिंग है तो आप लोग देख लिएगा थोड़ा सा प्राइसिंग ज्य सब्सक्राइब करते हैं और यह आता है पजाज के तरफ से और इसका मॉड़ा लंबर है डी एक्स दोस्तों यह काफी जबजस्त आरन है और अमेजन और फ्लिपकाट के ऊपर हम ऐसा बेस्ट सेलिंग में ही रहता है वी फिलहाल में तो दोस्तों चली अब देर ना करते इसमें भी ड्यूवल एलेडी इंडिकेटर दिया है जो एक तो आपका पावर ऑन अफ के लिए रहाएगा और एक टेमपरेचर कंट्रोल के हिसाब से आपका एलेडी ऑन अफ होगा इसमें भी 360 डिगरी का स्वाबल कॉट दिया हुआ है और टेमपरेचर कंट्रोल के लिए भी रेगुलेटर भी दिया हुआ है और वाइट कलर का बोड़ी और गोल्डेन कलर का सोल प्लेट आपके आरण को काफी अट्राक्टिव लूग दे देता है और एडिशनल सेफटी के लिए इसमें थर्मल फ्यूज दिया है परमा लिजे आपका आरण कभी ओवर हीट हो जा है तो यह अमेजन पर बिकने वाला सबसे नंबर वन आरण है दोस्तों और बजाज का कंपनी यह भुरोसे मंद कंपनी है तो इस पर आप भुरोसा कर सकते हैं आख बंद करके दोस्तों अगर मेरे रिकमेंडेशन के बात करें या जो मुझे आरण खरीदना होता तो सबसे प मैं फिलिप्स का मॉडल लंबर हाइच आई वानवन फोर ही खरीदता क्योंकि इसका भी काफी बढ़िया फीचर दिया हुआ है और उपर से कंपनी का एक भरोसा भी है दोस्तों और लाइन एक दो और ड्राई आरण है जिनके फीचर वी बढ़ियां है और काफी अच्छे ब सब्सक्राइब उसका सर्विस सेंटर ही ना में लिए तो फिल वैसा आरण लेने का फायदा किया इसलिए मैंने उनको कंसीडर नहीं किया दोस्तों अगर आपके ड्राई आरण से रिलेटेड या एलेक्टिकल अप्लाइन से रिलेटेड कोई भी कोशन है तो आप मुझे जी तो इस वीडियो को जरू लाइक कर दीजिएगा दोस्तों और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाला अपडेट आपको मिलते रहें दोस्तों जाने से पहले हमारे भगवान से याई प्राथना रहेगे कि आप लोग खुब आगे बढ़ी अपने ज